नमस्कार आप सभी का फिल्मी विर्तान्त पर स्वागत है सचीन देव बर्मन हिंदी और बंगला सिनेमा के विख्या संगितकार थे उन्होंने एक से बढ़कर एक कई कालजई गितों की रचना किया था जिनकी मधूर गूज आज तक कायम है सचीन देव बर्मन एक महान संगितकार तो थे ही साथ में कुछ अस्तर के गायक भी थे सचीन देव बर्मन की शादी मीरा देव बर्मन से हुई थी जो बंगाली सिनेमा की जानी मानि संगितकार गितकार और गायका थी वैसे तो सचीन देव बर्मन और उनकी धर्म पत्नी मीरा देव बर्मन ने कई हिंदी और बंगाली गित गाये हैं हुई थी दरसल सचीन दा और मीरा जी एक संगित समयलन में भाग लेने आये थे जहां दोनों की मुलाकात हुई और प्रेम हो गया सचीन दा एक शाही खांदान से तालुक रखते थे इसलिए दोनों ने प्रेम विवाह घरवालों के मर्जी के विरुद किया था मीरा जी रविंद्र संगित के जानकार थी और विवाह के बाद बुंबई आकर उन्होंने हिंदुस्ताने संगित भी सिखा था हम आज इस गित को लेकर आये हैं उसे वर्ष 1948 के आसपास रिकॉर्ड किया गया था जिससे लिखा था राजा मेहदी अली खान ने तथा संगित बद सचीन दे बर्मन और मीरा दे बर्मन ने मिल कर किया था गित के बोल थे काली बदरिया च्छा गई बता दें की सचीन दा और मीरा जी की आवाज में सजेश गित को वर्ष 2016 में ये म्यूजिकल जिनियस एश्डी बर्मन नामक इल्बम में रिल्यूज किया गया था आये सचीन दा और मीरा जी की आवाज में दुरलफ गित का अनंद लेते हैं काली बदरिया च्छा गई वान पुल ले आगे कोई यादाता है खाए कोई यादाता है जान लबों पर आगे गान पपी है गीत जिया धबराता है खाए जिया धबराता है मैं फिरहन दुहिया में याके ली मेरी खुशी मेरे पियान लेले की तली मुर्चा गई मेरे चाद की उच्छी भटरिया महत सक लहर मेरी नज़रिया सचीनदा और मीराजी दोनों ने गीत को बड़ा ही खुपसूरत गाया है बता दें कि मीराजी पहले वर्ष 1975 में पती सचीन दे बर्मन को तथा वर्ष 1994 में बेटे राहुल दे बर्मन को खोने के बाद मांसिक रूप से अई स्थिर हो गई थी और बहु आश्चा भोसले जी के पास रह रही थी लेकिन वर्ष 2007 में मीराजी भी इस दुनिया को अलविदा कह दिया था वैसे इस गीत का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे जहां से आप लोग गीत का अनंद विस्टार से ले सकते हैं मित्रों आप लोगों को सचींदा और मीराजी का गीत कैसा लगा कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं कृपया वीडियो को लाइक आवर शेयर करें और सेनल को सस्क्राइब करना बिलकुल ना भूलें जै हिंद धन्नवा